चिराग पास्वान जी, मोधी जी के हनुमान बढ़े हुए लोगों को देश में, अगर अनाज मिल रहा है पाँच माच के लोगा, उसमें कहीं है देखा गया कि ये हिंदू को बाटा जा रहा है या ये मुसल्मान को बाटा जा रहा है पता ने चिराग पास्वान जी के अपनी सोच है, स्वतंत रहें किसी के साथ भी रहने के लिए लेकिन आरेक्षन के बारे में चिराक पास्वाद जी को थोड़ी सी भी जनकारी नहीं है और नहीं आरेसेस के बारे में उनको इतिहास की जनकारी है जो संपन दलित है उसको आरेक्षन वापस लोटा देना चाहिए और मोदी जी ने जो चिराक पास्वाद के साथ जो किया है उनके पिता जी की मूर्ती को फिकवाया उनको घर को खाली करवाया उनके पाटी को तुड़वाया उनके पाटी का जो सिंबल बंगला था उसको चीनने का काम किया उनके घर में चाचा भतीजे में लड़ाई लगवाई फिर भी जो है चिराग पास्वान जी मोदी जी के हनुमान बने हुए है वोई भी खुदगर्ज अधियागर होता तो मोदी जी के साथ नहीं रहता लेकिन पता ने चिराग पास्वान जी के अपनी सोच है सोछा में किषके साथ भी रहने के लिए लेकिन आरक्षन के बारे में चेराग पास्वान जी को थोड़ी सी भी जनकारी नहीं है और नाहीं रसे सब्ल Caoid मर्म में उनकों इतिहाज की जनकारी है तोड़ा आरा रसे सब्लाइक के बारे में जनकारी प्राप्त कर लेकिंए और जानकारी उनको तभी प्राप्ती हो सकती है जब अपने पिता जी का, राम बिलाज जी जो हम सबों के नेता थी, उनके भाशनों को वो सुने, उनका भाशन जो है, राम बिलाज पास्वान जी का, छिराख पास्वान जी पहले सुने, समझे, उनके पिता जी ने कई बार य उन्होंने केंद्रे मंत्री मंदल से स्तीफा भी दिया तो ये सब लोग जानते हैं लेकिन चिराग पाश्वार जी विचाने नादान हैं है रहा हूँ इधार उधार कोई भटका देता तो भटक जाते हैं तोड़ी जानकारी ले करके बात करनी चाहिए मोदी जी है तो आरक्षन पर खत्रा है मोदी जी है तो लोग तंत्र और सन्विधान पर खत्रा है यह यथार्थ है सच्चा है कान बंद करकर के नहीं रहना चाहिए आख बंद करके नहीं रहना चाहिए, आख खोल के कान खोल करके देखना चाहिए कि भाजपा के नेता सांसत केंडिडेट बार बार इस बात को कह रहे हैं, चार्ट सो पार लाओ और हम सर्मिधान को बढ़े हैं.